हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं कच्चे आम का थोड़ा सा खट्टी मीठी चटनी बनाने जा रही हूँ। मैंने तीन बड़े आम लिए हैं और एक छोटा सा आम लिया है, इसको कट कर लिया है। मैंने कोई सेप नहीं दिया है, ऐसे ही रेंडम कट कर लिया है। और मैं तो एक टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल लूँगी और इसमें मैंने हाफ़ हाफ़ टेबल स्पून के करीब सौंफ, अजवाइन, जीरा और मेथी लिया है। इन सबको मैं ऐड कर दूँगी उसी मस्टर्ड ऑयल में, उसको गर्म करके उसके बाद इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। भूनने के बाद इसमें मैं मैंगो ऐड कर दूँगी। मैंगो को भी इन सब के साथ अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और ये देखिए आप देख रहे हैं इसमें थोड़ा सा पके हुए आम है, मतलब आधा पकने वाले आम भी हैं, थोड़े कच्चे और थोड़े से येलो येलो में आप दिख रहे हैं। ये कच्चे ही हैं बट हल्के से लग रहे हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है मैंगो में। चटनी जो बनेगी वो बहुत अच्छी टेस्टी बनेगी। तो आपके पास कच्चे हैं तो कच्चे ऐड करिए, अगर हल्के से पके हुए हैं आम तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हल्के से पके हुए होने चाहिए। और इसमें मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधे टेबल स्पून हल्दी और दो, एक टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और हाँ एक टेबल स्पून के करीब मैंने जीरा ऐड किया है। इससे ना कलर बहुत अच्छा आता है और जीरे से बहुत टेस्ट आता है, तो ये ज़रूर ऐड करिएगा। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के आपको रखना है बिकॉज़ मसाले जले ना। और ये देखिए मैंगो की क्वांटिटी कितनी कम हो गई है क्योंकि ये अच्छे से पक गए हैं। और फिर मैंने इसमें जैगरी डालना है और जैगरी में मैंने दो तरह की जैगरी ली है। ये देखिए ऊपर ये मार्केट की जैगरी है और नीचे जो आपको ब्लैक ब्लैक्स में दिख रही है ये मैं मेरे घर की जैगरी है, मतलब ऐसे गुड़ घर का है। तो दो तरह की मैंने जैगरी ली है। ये ऑप्शनल है, आपके पास जो भी है आप वो ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि दो तरीके का लेना है। मेरे पास जो था मैंने वो लिया है और इसको अच्छे से मिक्स करना है मैंगो में। अच्छे से मिक्स करने के बाद क्या, जब आप मिक्स करेंगे ना तो इसमें पानी नहीं ऐड करना है। पानी जब आप, क्योंकि गुड़ में अपना खुद का एक पानी होता है और ये जब मिक्स होगा, जब ये बॉयल होगा ना तो ये अपने आप में पानी रिलीज़ कर देगा। आप देखिएगा कि इतना अच्छा इसका कलर निकल के आएगा और इतनी अच्छी इसकी चटनी बनेगी। तो इसमें पानी अब नहीं ऐड करना है, जितना पानी था वो सूख गया था। और इसको मैं पाँच मिनट के लिए बंद करके रख दूँगी। पाँच मिनट बाद आप देख रहे हैं कि कितना अच्छा बबलिंग हो रहा है, बहुत अच्छे से ये खिल के आया है। मैंगो भी अच्छे से पक चुके हैं। मैं एक बार चेक करती हूँ कि मैंगो पके हैं कि नहीं पके हैं, लेकिन चटनी की क्वांटिटी और गुड़ की क्वांटिटी देखिए कितनी अच्छी है। गुड़ मैंने सिक्सटी एम एल लिया था, एक कप के करीब लिया था, क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा जाता है बिकॉज़ चटनी है और चटनी खट्टा रहता है और आम की आम की जो खट्टापन होता है वो गुड़ से बहुत अच्छे से आता है निकल के। गुड़ उसमें ज़्यादा डालोगे तो आपकी आम की चटनी बहुत अच्छी लगेगी। तो पहले तो वो नहीं पका था, मैंने तीन मिनट के लिए और उसको ढक के पकाया और ये बहुत अच्छे से पक गया है। अगर आप ग्रेट करके डालेंगे तो ये और अच्छे से पकेगा। उसके बाद मैं इसको ठंडा करने के लिए रख दूँगी।
बहुत अच्छे से पकने के बाद ये ठंडा हो गया था। अब मैं इसे एक जार में ट्रांसफ़र करूँगी। जार में ट्रांसफ़र करके आप पंद्रह दिन तक रख सकते हैं। गारंटी है ये ख़राब नहीं होगा। और ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं बनाती हूँ, इसको रखती हूँ और बच्चों को खिलाती हूँ। तो ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। आप पूड़ी, पराठा, रोटी, आप राइस किसी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। और ये इतनी जल्दी बनता है और इतनी चटपटी सी होती है चटनी और ये बहुत अच्छा लगता है। बिलीव करिए, एक बार आप इसको बनाएँगे, आप इसको एक बार ट्राई करिएगा, ये बहुत अच्छी लगती है। और पंद्रह दिन तक तो ये मतलब आपके घर में बचेगी ही नहीं तो ख़राब तो होने की बात ही छोड़ दीजिए, इतनी टेस्टी होती है। मैं बना के ऐसे इसको स्टोर करके रख लेती हूँ और ये देखिए कितना अच्छा कलर इसका आया है और ये बहुत अच्छी लगती है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बताइएगा कैसी बनी है और मेरे चैनल को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब। कैसी लगी आपको वीडियो बताइएगा ज़रूर। बाय।